प्रस्मावली 13.5 कुशन 5 किसी फैक्टरी में बने एक वल्प की 150 दिनों के यूप यूप के बाद फ्यूज होने की प्राइक्टा 0.05 है इसकी प्राइक्टा ग्यात कीजिए कि इस पिरकार के 5 बल्बों में से फर्स्ट में कहा गया एक भी नहीं सेकेंड एक से अधिक नहीं थार्ड एक से अधिक फोर्थ कम से कम एक 150 दिनों के उप्योग के बाद फ्यूज हो जाएंगे प्रस्णावली 13.5 एक ही लोजिक है क्या है दुईपद वंटन सारे कुस्टन 13.5 के सारे कुस्टन दुईपद वंटन से ही लगाना है तो दुईपद वंटन बता देते हैं दुईपद वांटन से एक ही फार्मला होता है TX एकोल R R क्या है सफल्परा कीप्रायक्ताका एक फार्मला है n c r q की पावर n में से r को मैनस करेंगे तो n मैनस r और p की पावर यहां से लिखी जाती है यहां पे क्या है सफलता की प्रायक्ता के लिए फार्मुला बनाया गया और p क्या है सफलता की प्रायक्ता और q क्या है सफलता नहीं की प्रायक्ता तो यहां पर क्या होता है यह पी क्यू आर तो यह पी क्यू आर के मान निकालना है इन चार के मान आपको सबसे पहले पता करना कोशन में तो यह तो पता से जाएगा यह पी है तो यह कहां से पता चलेगा देखो कोशन पढ़ रहा है तो यह पता लग जाएगा किसी फैक्टरी में बने एक वल्ब की फैक्टरी में एक वल्ब बनाए जो 150 दिनों के उपियों के बाद फ्यूज हो जाता है तो उसकी प्राइक्टा कितनी है 0.05 इसकी प्राइक्टा ग्याद कीजिए कि इस पिरकार 5 बल्बों में से तो यहां पे टोटल कितने बल्ब दिये हैं 5 तो पांच बल्बों में से यन का मान हमें मिल जाएगा चाहिए या देख लो चाहिए यन का मान हमें क्या मिल जाएगा 5 सबसे पहले हम यन लिखेंगा यन इकुल 5 अब इसके बाद पी हमने क्या बताया था पी जो है एक के लिए फ्यूज होने की प्राइक्ता एक वल्ब की एक बल्ब की फ्यूज होने की प्राइक्ता कितनी है फ्यूज बल्ब होने की प्रायक्ता कितनी दे रखी है जिरो पॉइंट जिरो फाइव अब क्यू अब क्यू निकालना है पी तो पता से लगया अब क्यू निकालना है क्यू के लिए एक फारूला है पी प्लस क्यू एक्वल वन तो यहां से क्यू का मन निकलेगा बन माइनस पी तो जीरो बन में से पी का मन कितना है जीरो पॉइंट जीरो फाइव तो सॉल्प करें कितना हैगा जीरो पॉइंट नाइन फाइव तो क्यू का मन इतना ही निकला है चाहो तो माइनस करो दस में से पांच गया पांच पे नो जीरो तो नो ठीक है अब इसके बाद हमको क्या बताया है नमबर फ़स्ट एक भी नहीं सफलता एक भी नहीं है किसके लिए फ्यूज वल्ब के लिए एक भी सफलता नहीं है जब भी घुसन में नहीं आ जाए तो आर क पामान क्या लिएते हैं जीरो एक भी सबलता नहीं है तो नुमर फर्स्ट और इक्वल जीरो दोइपद वन्टन से पी एक्स एक्वल जीरो फार्मला क्या है यह सी आर है तो यहां पर फाइव सी जीरो 5C0Q की पावर 5 में से 0 मैनस करेंगे 5 मिलेगा पी की पावर यहां से लिखी जाती है 5C0 कमान कितना होता है बन Q 0.95 की होल पावर 5 पी की पावर 0 कमान बन तो 0.95 की होल पावर 5 तो इसको सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि जो आधार है 9.95 है बहुत ज्यादा है इसलिए सॉल्व ना करो तो आंसर सीट पावर में ही छोड़ना है अब सेकेंड में क्या बुला है सेकेंड यह तो हो चुका है सेकेंड एक से अधिक नहीं यहां पे सफलता कितनी मिली है फ्यूज बल्प की सफलता एक से अधिक नहीं इसका मतलब है सफलता जीरो या बन पे हमें मिल जाएगी क्योंकि मना गया है एक से अधिक नहीं एक से अधिक नहीं फ्यूज बल्ब की प्राइक्टा मिलेगी एक से अधिक नहीं फ्यूज की सफलता मिलेगी लेकिन जीरो या बन पे हमें सफलता मिल जाएगी किसके लिए नहीं है तो इसका मतलब है बन या बन से कम दुई पद वंटं से पी एक्स लेदेन वन पी एक्स एक्वल जीरो जीरो या बन पे जीरो या बन पे हमको क्या मिल जाएगी सफलता मिल जाएगी किसकी मिल जाएगी सफलता फ्यूज बल्ब के यह है तो यहां पे प्लस लगो दोनों नहीं एक साथ गड़ना गड़ित होंगी जीरो और बन पर किसी एक पर होगा है या तो जीरो पर सबलता मिलेगी फ्यूज बल्प की या बन पर सबलता मिलेगी फ्यूज बल्प की इसका मान और इसका मान निकाल लेते हैं तो यह नहीं 5 औहां पर जीरो है 5C 0 तो 5C 0 Q की power इसका मान निकाली चुगे कितना है? 0.95 तो डारे रख लो 0.95 की whole power 5 पिलस इसका मान निकालो 5C1 तो 5C1 Q की पावर 5 में से 1, 4, P की पावर 1, ठीक है थोड़ा सॉल्ट करो, 0.95 की होल पावर 5 प्लस, 5C1 का मान होता है 5, Q की पावर 0, Q का मान कितना है, 0.95 की होल पावर 4, P कितना है, 0.05, थोड़ा इसे सॉल्ट करो, अब इसमें कामन ले लो, यहाँ पे पावर 4 है, यहाँ पे 5 है, तो कम पावर हम कामन लेते हैं, 0.95 हमने कामन ले लिया, तो 0.95 प्लस, यहाँ पे कितना मिलेगा, 5 का इसमें मल्टिपलाई करेंगे, तो 25, 0.25, इसे प्लस करो, 5 और 5 को जोड़ेंगे 10 होगा, 2 और 9, 11, और 12, एक दो के बाद 12 लगाँ, 0.95 की होल पावर 4, ठीक है, पॉइंट नैं फाव थार्ड पावर 5, अब इसका थर्ड पर देखो, थर्ड पर एक से अधिक, अब सफलता क्या मिली, एक से अधिक, एक से अधिक पर क्या मिली है, सफलता मिली है जैसे 2,3,4,5 5 से जादों तो जाएंगे 5 वल्ववों मेंसे 1 से अधिक मतलब 2, 3, 4, 5 पे हमें सफलता मिली है किसकी मिली सफलता फ्यूज वल्व की सफलता मिली है तो सफलता के लिए यही तो फार्मुला है तो इसे रफ कर देते हैं थर्ड पार्ट एक से अधिक और ग्रेटर दन वन दुईपद वन टन से पी एक से ग्रेटर दन पॉन इसका मतलब है एक से इक इक पार्ट पी एक से इक इक पर हमें सफलता मिली है कि इसकी फ्यूज वल्ब की मिली है तो सफलता मिली है अब एक बात बता दो हमने प्रस्णावली 13.4 में क्या बताई था प्रायक्ता बंटन प्रायक्ता बंटन मतलों टेविल बताई थी एक्स पी एक्स तो यहां पर हम क्या कर देते या दिर्शी चरकामान कैसे निकल दे पांच बल्बों में से या तो कोई भी पल्ब टू की समथ पॉर के और फायब के दोसे लेकर पांच इन्स सब काम क्या करेंग योग फाऊंध लेकिं दो से पांच देखो 2 से पाच यही तो है अब गिनो वन टू थ्री-फोर यहां पर बन तू तो इन चार कामान निकलो इन दो कामान निकलो सेम निकलता है तो बन में से इन्हें माइनस कर देंगा है तो एक्वल क्योंकि इसका, एक्वल, और एकवलके इसका इसका, इसका है, एक दो, तीं, चार, उह नहीं मान्ड, का मान निकालेंगे इसका nam क्या होता? यह भी हम इसे जोड़ते हैं सिग्मा पी एक्वल्ट, से माल बन आता है तो 같습니다 में से इन दोनों मैनस कर दो जो इन की प्राइक्ताओं का मान निकलेगा मतलों यह भल वह जीरो और बं का निकलेगा तो बं में से 0 वह बंको मैनस कर दो ठीक हाइन फ्राइक्ता बंटंप रसलावली 30. reality present और हम बता चुकें है हैं ठीक हैं अब दो देखो यहां पे निकला था ठीक है यह किसके इक्वल था एक्स लेस्ट देन इक्वल वन ठीक है इसका मान कितना निकला था बन पॉइंट टू और जीरो लिखो या ना लिखो जिरो पॉइंट और 9 5 की होल पाउर कितनी है इसका मतलब है कंसे कम एक का मतलब है एक या एक से ज़्यादा हमें सफलता मिल जाएगी किस की मिल जाएगी सफलता किस के लिए फ्यूज वल्व होने के लिए सफलता मिल जाएगी कम से कम एक तो एक, दो, तीन, चार यक सगमान एक मिलेगा, दो मिलेगा, तीन मिलेगा, चार मिलेगा और पांच मिलेगा या तो बन मिलेगा या टू मिलेगा या थिरी या फोर या फाइव तो इसे रफ कर देते हैं और नंबर फोर और फिर एक बार देखो कम से कम एक यह तो वह लिखा एक सो पचाट दिनों के उपियों के बाद फ्यूज हो जाएंगे यहाँ पर भी लिखा यहाँ पर भी लिखा केवल इतना देखो कम से कम एक कम से कम एक तो आर ग्रेडर दन इकुल वन एक या एक से ज्यादा हमें सफलता मिल जाएगी फ्यूज बल्प की फ्यूज बल्प की हमें मिल जाएगी तो दूइपद वन टंस ह तो Px एक्रेड़ डान एक्वल वन तो Px एक्वल 1 प्लस प्लस Px एक्वल 2 प्लस Px एक्वल 3 प्लस प्लस इन सबकी प्राइकताओं का अगर हममान निकालके हम योग करेंगे तो इसमें भी लॉजिक लग जाएगा क्या प्राइक्टा बंटन तो इसे रफ कर देते हैं मैं बता रहा है प्राइक्टा बंटन प्रसनावली तेरह पॉइंट चार में बताया था या दिर्शी चर कैसे निकालते हो फिर एक बार देख लो यह एक्स नीप राइक्टा प्राइक्टा प्राइक्टा ये पांच बल्बॉ मैंसे यह तो जीरो गयाँ वन ुट्री फोर और फॉया हमें वन टू निकलें तो ऐसे सोल्गरेंगे तो टाइम लगेगा आपको ऐसे सॉल्गरिए तो सवल तो एक्स इक्रो जीरोड यह तवह कर देते हैं अभी आप एधो बन मार की सब्सक्राब जीरों करó निकाला था किसमें इसमें निकाला था कितना निकला था 0.95 निकला था होल पावर 5 थी ठीक इतनी था तो कभी-कभी क्या होता है कोसन मिल जाए तो आंसें हम पावर में ही छोड़े ठीक है आप लुग में नौट करें से कर दो जाद झानको कर दो चुरी सब और साने का गजान का ला उगाओ टाद का आजय हम जाल जोगड़ान भी ये दिय को, झाल, बात, उास बास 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 चांसरा लाइब हम जो प्पार भी लाइब झान का जाँ का दोगा हम गिए।